hello doston, Aaj हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर आप क्वेश्चन देख रहे हैं, कमल एक जलीय पौधा है तो परागण कैसे होगा। कहने का मतलब ये है कमल जल में पाया जाता है, जलीय पौधा है, तो इसमें कौन सा परागण होगा? कीटों के द्वारा परागण होगा, पर परागण होगा या स्वपरागण होगा? इन सारी चीजों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कमल में क्या स्वपरागण होता है। तो यहाँ पर कमल जो होता है उसमें स्वपरागण नहीं होता है। अब हम बात करेंगे अगर परपरागण होता है तो किस मीडिएटर के माध्यम से परागण होता है, उस pollination कौन करवाता है। तो आप सभी जानते हैं कि जो pollination होता है वो जल द्वारा होता है, वायु द्वारा होता है, कीटों द्वारा होता है और किसी अन्य जानवरों के द्वारा भी हो जाता है। यदि आप परागण के टाइप्स नहीं जानते हैं, यदि परागण किसके द्वारा होता है, अगर आपने इस बारे में वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और pollination से फुल जानकारी के साथ में आप वीडियो आपको वहां पर मिल जाएगी। वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे कमल एक जलीय पौधा है तो परागण कैसा होगा। देखिए जल में पाया जाता है, अक्सर बच्चे जो है हम लोग जानते हैं कि ये जल में पाया जाता है। तो आप यहाँ पर लिखा हुआ है विकल्प नंबर ए दिया गया है जल द्वारा परागण होगा, बी नंबर वायु द्वारा परागण होगा, सी नंबर दिया गया है कीट द्वारा परागण होगा, डी नंबर होगा इनमें से कोई नहीं। तो आपको कमेंट करके आपको बताना है क्या इसका आंसर आपको पहले से पता है। तो बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पर टिक लगा दिया हो गया कि विकल्प नंबर ए सही होगा क्योंकि कमल जल में पाया जाता है तो जल द्वारा परागण इसका होगा, but it is fully wrong. क्यों? क्योंकि भाई देखिए यहाँ पर जो है कमल में जो परागण होगा वो कीट के द्वारा परागण होगा। क्यों होगा? कीट क्यों होगा? क्योंकि देखिए जल में विस्तारण होगा नहीं, वायु के द्वारा फैलेगा नहीं, तो कीट जिसको क्या करते हैं, कीट इसको परागत, कीट इसका परागण करवाते हैं, इसलिए विकल्प नंबर आपका सही होगा सी। तो कमल में जो परागण होता है वो किसके द्वारा होता है? तो कीट द्वारा होता है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी? तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।